हलो गाइज बेलकम टू माई चैनल स्री एसस एन वर्ल्ड कैसे हैं आप सब आसा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे तो हमारी एंसी आटी सीरीज चल रही है जिसमें जोग्राफी पॉल्ल की और हिस्ट्री सिक्स क्लास की चल रही है तो आप और भी वीडियो अप अपना रोड मैप देख सकते हैं और अपना डेली टार्गेट वेस पे तैयारी कर सकते हैं तो डेली टार्गेट को देखने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाए जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्सम बॉक्स में दिया हुआ और गाइस हां यह सिंपल वीड वीडियो में मैं पूरा पूरी कोसिस करती हूँ कि हमारे जो वर्किंग परसान है जो हमारी हाउस बूमन है उनको उनको पढ़ाई में बहुत ज्यादा लाग मिले वह अपना पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हैं तो गाइस अपना टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं अपना फोर्थ लेसन हाँ एक चीज और मैंने कहना चाहती हूं कि वीपीएसी ने अपना वीपीएसी का एक नोटिफिकेशन बाइरल हो रहा है कि 3.0 की विकैंसी आने वाली है 3.0 की तो उसके लिए मैं 50 डेस का रोड मैप बनाने वाली हूं तो गाइस आप लोग अगर वी बिएसी रोड मैप को फोलो करें और जो डिएरल-अप ये अनली टारुड कर रहा है तो वह आप डिएरफल-इस वी रोड मैप को फोलो करें एकर दोनों कर रहा है तो पहले आप इपीएसी वाला फोलो करें कि थोनों सेम में बस उसमें number of cases and number of time और हमारा जैसे कि गंटी बजी सिचक ने चात्रों को अपने साथ आने को कहा आज वे पहली बार पुस्तकाला जा रहा है थे मेरी ने देखा कि पुस्तकाला उसकी कच्छा से काफी बढ़ा था वहां किताबों से भरे कई रैक थे कुने में एक अलमारी थी जो मोटी-मोटी किताबों से भरी थी मेरी और ये कलमारी खुलने की कुसर करते देख सिचक ने कहा उस अलमारी में अलग-अलग धर्मों से जुड़ी हुई महातपूर किताब है किस से अलग-अलग धर्मों से जुड़ी क्या तुम्हें मालूम है कि हमारे पास बेदों का भी एक संग्र है मैरी सूचने लगी बेद क्या होते हैं चलो पता करते हैं बेद क्या होते हैं दुनिया के प्राचीन तम साहित स्रोतों में एक साहित तुमने बेदों के बारे में सुना होगा बेद कितने होते हैं, बेद हमारे चार होते हैं, रिगवेद, सामवेद, यजुरवेद, ठीक है, बेद कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के हैं, रिगवेद, सामवेद, यजुरवेद, अथरवेद, सबसे पुराना बेद है हमारा रिगवेद, ठीक है, इसकी रचना 35 300 साल पहले हुई थी एक हजार से ज्यादा प्राथनाएं कितनी एक हजार से ज्यादा प्राथनाएं जिने सूप्त कहा जाता है क्या कहा जाता है जिने सूप्त कहा गया है सूप्त का मतलब है अच्छी तरह से बोला गया सूप्त का मतलब क्या होता है अच्छी तरह से बोला ग होता हैं इंद रियुद्ध के दे होता है और सूम, एक वाधा हैं जिसे एक खास इस बनाया चाहते था तो रिख भी हच Gir 있는 कितने प्रकार के पूज होते हैं चार प्रकार के सबसे प्राजीन रिख अर्री सु पहले टेशनल 3500 साल पहले लिखा गया था दिख बेद में एक हजार से ज्यादा प्राथना है जिन्ने सुखत कहा जाता है सुखत का मतलब क्या होता है अच्छी तरह से बूला घया और यह देवीती होता हो किस्तिती थी और महात्पुर्ट देवता अगनी इंद्र और सोम अगनी क्या थे हाक के देवता है एक्षच्च्रों सबदों वाक्यों में बाट कर स्वास्वार पाथ द्वारा कंठस्ट करवाते थे। विद्यार्थियों को अच्छर, पहले अच्छरों में बाठते थे, फिर सब्दों में बाठते थे, फिर बाक्यों में बाठते थे, इन चीजों को कंठस्त करवाते थे, आधिकाहन सूप्तों की रचाईता, सीखने और सिखाने वाले पुरुषते, कुछ प्रातनाओं की रच तुम स्कूल में जो संस्क्रित पढ़ती हो उससे यह भासा थोड़ी भेनेती, द्यान दखना, सेम नहीं थी, भेनेती, संस्क्रित और आनवासा है, यह भी इंपोर्टेंट है, जो बॉक्स में चीज़ें दे होती है, वो अधिकांस इंपोर्टेंट होती है, इससे कुश्चन बनता है, संस्क्रित भासा भारोपिय भासा परवार का हिस्सा थे, जो संस्क्रित भासा है, वो किस परवार का हिस्सा है, भारोपिय परवार का हिस्सा है, भारत की कई भासा हैं, असमिया, गुजराती, हिंदी, कस्मेरी, सिंधी, ACI भासा हैं, असमिया, गुजराती, हिंद कस्मेरी और सिंध्य एसी वासा ऐ हैं जैसे फार्सी तथा यूरोप की बहुत से भासे हैं जैसे अंग्रेजी फ्रांसी सी जर्मन ह्युनानी इतावली सपाने सिर्वाबी कौशन बन जाएगा कि फार्सी यूरोप पर आपको टबली ऐसे यह है और भार्शी उर्डी भास यह श्लीए इंच पर प्रवाशा परिवार इसलिए कहा जाता है क्योंकि आराम में उन्हें कई सब्स एक जैसे थे उध्रारन के लिए मात्र संस्कृत का सब्द है मा हिंदी का सब्द है और मदर अंग्रेजी का सब्द है तो ये एक ही भाषा परिवार की कही जाती थी क्यों कही जाती थी वो आपने देख लिया उप महादीपु में दूसरे परिवार भी परिवार की भी भासाइं बोली जाती है उधारन के लिए पूर्बुत्तर भासाइं पूर्वुत्तर प्रदोसों में तिबबत बर्मा परवार की भासाइं बोली जाते हैं जो पूर्वुत्तर प्रदेश होते हैं कुशन आएगा कि पूर्वुत्तर प्रदेश में कैसी भासाइं बोली जाते हैं किस परवार की भासाइं बोली जाते हैं तिब्बत बर्मा परिवार होगा उसमें कौन सो कौन सी भासा सामाल है तमिल, तेलगू, कननर, मले आलम ठीक है ये हमारी तिब्बत परिवार की तिब्बत बर्मा परिवार की भासा है और द्रवण भाषा परिवार की भासा है कौन कौन सी होती है सौरी पूर्बुत्तर प्रदेश में तिबबबर्मा परवार की भासाएं बोले जाती है ठीक है पूर्बुत्तर प्षय किसकी दिरवन भाशा परवार की भासा ने फिरॉब बर्मा परवार की भासा बोली जाती है जबकि जहारकंड और मत प्रदेश के कई हिस्सों में बोली जाने वाली भास्ता है कौन सी ओस्ट्रो एसियाटिक परवार से जोड़ी है तो सबसे पहले संस्कित भारोपी परवार का हिस्सा है किसका हिस्सा है भारोपी परवार का हिस् ठीक है और फार्सी और उग्रूब की पहुश्यारी भासां ये हैं and पूर्वूत्तर प्रदेश में तिबत बर्मा परवार की भासा बोले जाती है यह फिर में कुंसी भासा这么 delivery गया है या फिर वीडियो कई भार तो याद हो जाएगा हम जिन किताबों पढ़ते हैं वे लिखी और चापी गई है रिगवेट का उच्छरन किया जाता है और स्रवन किया जाता था ना कि पढ़ा जाता था रचना के कई सदियों बाद इसे पहली बाल लिखा गया इसे चापने काम मुश्किल से 200 साल पहले हो लिखा था उसे सुन कर याद करते थे ना कि लिखा हुआ पढ़ा था पढ़ाथा उना इतियासकार रिगवेट का अध्यान कैसे करते हैं इतियासकार पुरातत वेत्ताओं की तरह ही अतीत के बारे में जानकारी इकटी करते हैं लेकिन भौत तीक अफसेसों के अलावा वे लिखे तुसरूतों का भी उपयोग करते हैं चलो देखते हैं कि रिगवेद का अध्यन कैसे करते हैं रिगवेद के कुछ सूक्त बारतालाप के रूप में है विश्वा मित्र नामक रिसी और देवियों के रूप में पूजित दो नदियों व्यास और सतलज के बीच संबात का एक ऐसे ही सूक्त का अंसा जो विश्वा मित्र जी थे विश्वा मित्र नामक रिसी ने और देवियों के रूप में लिखे देवियों के रूप में पूजित कौन कौन सी नदि कस्मीर में पाई गई है जो रिगवेद की पांडू लिपी है वो कहां पर पाई गई है कस्मीर में किस पर लिखी थी भुर्जबरची की छालपर जो पहले आप पढ़ चुके हैं लगभा कब 1500 साल पहले रिगवेद को सबसे पहली बार चापने के लिए इसका प्रियोग किया गया होगा कब 1500 साल पहले इस पांडू लिपी को देखकर अंग्रेजी अनवात तयार हुआ यह पांडू लिपी पूरे महाराष्ट के एक पुस्तकाला में सुरच्छत है विश्वामित औ उठाता है लाइन और कोशन देगा ठीक है तो विश्वामित नदियों से क्या कहा अपने बच्छनों को चाटती हुई दो दमकती गायों की तरह है दो फूर्तीले घोडों की चाल से पहाडों से नीचे आओ किससे तुला की है घोडों की चाल से इंदर द्वारा दी हुई स सकती से इस पूर्ती से तुम रथों की गती से सागर की ओर बह रही हो तुम जल से परपूर्ण हो और एक दूसरे से मिल जाना चाती हो तो ये ये चीज है इंपोर्टेंट है दो दमकती गायों से तुला की है दो फूर्तीले घोडों की चाल से तुला की है और इंदर द्व पर हमें रोका नहीं जा सकता है रिशी तुम हमसे प्राथना क्यों कर रहे हैं विश्वमित है बैनो मुझे गायक की प्राथना सुनो मैं रतो गाडियों साहिद बहुत दूर से आया हूँ किरपा करके अपने जल को हमारे रतो और गाडियों की दुरियों के उपर ना उठाओ ताकि हम آسानी से उपर जा सके हैं नदिया हम तुम्हारी प्राथना सुनेगे जिससे तुम सुरच्छे तुस पार जा सकोगे इतियाज कर यह बताते हैं प्राथना उस शेत में रची गई होगी जहाँ यह नदिया बैती है वे यह भी सुझाते हैं कि जिस समाज में रिसी रहते थे वहां घोडों और गायों को महत्तु दिया जाता होगा इसलिए नदियों की तलना उन्होंने किस से किये गोडों और गायों से किये ध्यान रखना ठीक है रिगवेद की प्राथनाओं में अन दूसरी नदियों का खासका सरस्वती सिंदू और सहयक नदियों का जिक् मवेशी गोड़े और रत इनके भारं पड़ें रिखवेद में मवेशियों बच्चों खासकर पुत्रों और घूरों की प्राप्ते के लिए अनेके प्राथनाई हैं ज्यान दखना, मवेसी बच्चों और खास कर कौन थे, पुत्र, घुणों की प्राप्ते के लिए अनेक प्राथना है, घुणों को लड़ाई में रत कीचने के काम लाया जाता था, इन लड़ाईउं में मवेसी जीत कर लाया जाते थे, जो लड़ाई होते थी वो मवेसीं के लड़ाई जाते थे, और जीत कर इने ही लाया जाता था, मवेसीं को, मवेसी मतलब गाय बहांस पगेरा, लड़ाई जैसे, लड़ाई या वैसे जमीन के लिए भी लड़ी जाती थी, जहां अच्छे चारा गाय हो, या जहां पर जो जैसी जल्दी तयार हो जाने वाली फसल को जाया जा सकता हो, कुछ लड़ाई या पानी के सुरोतों और लोगों को बंदी बनाने के लिए भी लड़ी जाती थे, युद में जीते गए धन का कुछ भाग सरदार रख लेते थे, तता कुछ हिस्सा पुरोहित को दिया जाता था, सेस धन आम लोगों में बार्ट दिय जाता, तो युद में जीते गए धन का कुछ भाग कौन रखता था, सरदार कुछ हिस्सा पुरोहित और सेस जो बचता था, वो आम लोगों में बार्ट दिया जाता था, कुछ धन यग करने के लिए भी उप्योक्त होता था, यग की याग में आहूती दी जाती ये आहूती इन योदों में भाग लेते थे, कोई इस्थाई सेना नहीं होती थी, लेकिन लोग सभाओं में मिलते जूलते थे, और योद बसांती के विसह में सलाम अशविरा करते थे, वहां ये ऐसे लोगों को अपना सरदा चुनते थे, जो बहादुर और कुसल योध्या थे, लोगो का बरगी करण काम भासा परवार समदाय निवास इस्तान या संस्कृत परंपरा के अधार पर किया जाता था ठीक है किस पर बरगी करण किस पर होता था लोगों का काम पर भासा पर परवार पर समदाय पर निवास या संस्कृत परंपरा के अधार पर रिगवेद में लोगों तरह के यग और अनोच्ठान कराते थे डूसरी लोग थे राजा थे पहले भी दूसरे थे राजय ये राजय वैसे नहीं थे जिनके बारें में तुम बाद में पढ़गी ये ना तो बड़ी राज़दानी और महलो में रही ते ऑर ना ही इनके करबसूलती थे ना इनके पास मैल थे ना इनके पास सेना थे ठीक है ध्यान रखना जनता या पूरे समदाई के लिए दो सब्द का इस्तिमाल होता था एक था जन जिसका प्रियोग हिंदी और अनभासां में आज भी होता है दूसरा था विस जिसे वैस सब्द निकला है पहला सब्द जनता और समदाई के लिए कौन से दो सब्द होते थे एक जन और विस जन का प्रियों हिंदी नवासां में आज भी होता है दूसरा था विस जिससे वैस सब्द निकला वैस किसे निकला विस से इस विसे में तुम कहां पढ़ोगे अध्याय पांच में रेक बेद में विस और जनों के नाम मिलते हैं इसलिए हमें पूरू जन या व भरत जन पूरू जन या विस भरत जन या विस यदू जन या विस जैसे वो लेक मिलते हैं ठीक है जिन लोगों ने इन प्रातनाओं की रचना की है वे कभी-कभी खुद को आर कहते थे जिनों ने जो प्रातना की रचना की है वो कभी-कभी खुद को क्या कहते थे आर कहते अपने विरोधियों को दास या दाश्यू कहते थे जो इनके विरोधि होते थे तो उन्हें रगवेत में क्या कहते थे यो लोग दास या दाश्यू कहते थे दाश्यू वे लोग होते थे जो यग नहीं करते थे दाश्यू कौन थे जो यग नहीं करते थे और साया दूसरी भा बाइदाद माना जाता था जो कभी मा काम मालक चाहते थे उन्हें वह सब करना पड़ता था जिस योग में उप महादीव की उत्तर पश्ची में रिकवेत की रचना हो रही थी उसी समय दूसरी जगाए पर एक अलग तरह का विकास हो रहा था देखो वहां क्या हो रहा था यह रिकवेत की चीज है ठीक है कहानी महापासाणों की अगले प्रिष्ट की चित्र को देखेंगे अभी ठीक है यह सिलाखन महापासाण महा मतलब बड़ा पासाण मतलब पत्थर महापासाण का मतलब महा मतलब बड़ा और पासाण मतलब पत्थर नाम से जाने जाते थे यह प या फिर था ढक्कन, दच्छड भारत, उत्तर पूर्वी भारत और कश्मीर में प्रचले थी। कुछ महापाशान जमीन के उपर ही दिख जाते हैं और कुछ महापाशान जमीन के बीतर भी होते हैं। कई बार पुरा तात्विदों को गोलाकार सजाय हुए पत्थर मिलते हैं कई बार अकेला खड़ा हुआ पत्थर मिलता है ये ही एकमात प्रवाण है जो जमीन के नीचे कबरों को दर्साते हैं महापासाणों के निर्माड के लिए लोगों को कई तरह के काम करने पड़ते हैं हमने जो कार की सुची बनाई है उन्हें क्रम बद करो जो पिलुद स कार बताया उन्हें क्रम से पहले क्या करते थे गढ़धा खूदना फिर सिला खंडों को धोकर लाना गड़ा खूदना ध्यान दखना यह क्रम आपको पूस सकता है तो पहले क्या था गड़ा खूदना फिर सिला खंडों को ढोका लाना बड़े पत्थरों को तरासना और मरे हुए को दफनाना यह देखा यह बना है इस इन सब कबरों में कुछ सामानता है मरत्कों को खास किस्म के मिट्टी के बरतन के साथ दफनाया जाता था इंपोर्टेंट पॉइंट है महापास्ट में किस तरह से दफनाती थी कुछ खास किस्म के मिट्टी के बरतन के साथ जिन्हें काले लाल मिट्टी के बरतन कहते थी इंग्लिस में black and red wear ठीक है ध्यान रखना important point मुर्दकों खास मिटटी के ब्रतन के साथ दपनाय जाता था वह ब्लकρέds Red wear काले लाल मिटटी के बतन होते इनके साथ ही मले होते मिले हैं लोही के औजारों और हदियार घूडों की कंकाल और सामान तथा पत्तर और सोने के गहने भी मिले हैं यहां की कबरों में उपर इस तरह के महापाशाण को ताबूत सावधान लिष्ट स्वरी सिस्ट कहा जाता है यह दिखाएगा इस सिस्ट एक पोर्टल होल बड़ा सुराग है जो सायर पत्रों से बने हुए कमरे की और जाने का रास्ता है यह होल ह यहां से महापाशाण कबरों में मिले लोहे के सामान यह है बाई और गोड़े के लिए सामान नीचे बाई और कुलहारी और नीचे कटार है ठीक है ध्यान लगना महापाशाण की कबरों से क्या-क्या मिलता था मिर्थकों के साथ एक तो ब्लैक एंड रेड वेयर बतन मिले ह लोगों की सामाजिक असमानता shaping के बारे में पता लगाना तो पुरा तात्वीत है मौनते हैं कि कंकाल के साथ पाई गई चीजों मरे हुए ब्यक्तिक ही रहे होंगी कभी-कभी एक कब्र की तुलना में दूसरी कब्र में via जैदा चीज़ें मिलती ही ती गरी को खोजो के और संख पाए गए हैं दूसरे कंकालों के पास सिर्फ कुछ मिठी के भरतन ही पाए गए हैं यह दफनाय गए लोगों की सामाजिक इस्तिती को भिनिता को दर्साता है कुछ लोग अमीर थे तो कुछ लोग गरीब और कुछ लोग सरदार थे तो दूसरे अनुनाई थे ठीक कि सायर एक ही परवार की लोगों को एक ही इस्तान पर अलग अलग समय पर दफनाया गया था बार में मरने वाल लोगों को पोर्टल होल के रास्ते कबरों में लाकर दफनाया जाता होगा ऐसे इस्तान पर गूला का लगाए गए पत्थरों या चटानों या चिन्नों का काम करत यहां लोग आव सकता अनुसार सभाव को दपनाने दुबारा आते तए यह से पोर्टल होल का कि यूज करते थे पोर्टल होल का ध्यान रखेंगे दुबारा दफनाने आने के लिए चिन्य के खोजें यह भीमा की सहयक नदी घोड के किनारे अगर उप्सन में आ जा इनाम गाओं भीमा नदी के किनारे घोड नदी के किनारे तो आप गोड़ा एक जगह है इस जगह पर 2400 से 2700 साल पहले लोग रहते थे, 3600 से 2700 साल पहले रहते थे, यहां वायस को लोगों को प्राया गढधे में सीधा लिटा कर दपनाया जाता था, उनका सिर उत्तर की ओर होता था, कई बार उन्हें घर के अंदर ही दफनाया जाता था ऐसे बरतन जिन में सायद खाना और पानी हो दफनाय गए साओ के पास रख दिये जाते थे एक आदमी वो पाँच कमरे वाले मकान के आंगन में चार पैर वाले मिट्टी के एक बड़े संदूक में दफनाया गया ध्यान दखना पाँच कमरे वाले मकान के आंगन में चार पैरों वाले मिट्टी के बने बड़े संदूक में दफनाया गया बस्ती के बीच में बसा यह घर गाओं के सबसे बड़े घरों में से एक था चोटी आकार के已經 हैं पर एक बच्चे के कंकाल को आसानी से पैचाना जा सकता लेकिन एक बच्चे को और बच्ची के कंकाल के बीच में कोई अंधार नहीं होता है क्या हम आपता लगा सकते हैं कि गोशी सोनीम zombie के साय यूट को परण पर इसका अंदाजा लगाते थे उधारण के लिए कंकाल के साथ गहने मिले तो कई बार उसे महिला कंकाल मान लिया जाता था लेकिन ऐसी समझ के साथ समस्या हैं अक्सर पूरुष भी आपुष्ण पहनते थे कंकाल का लिंग पैचानने का बेता तरीका उसकी हड़ियों की जान चुकि महिलाओं की महिलाएं बच्चों को जन्म देती हैं इसलिए उनका कटी प्रदेश अकूला पुरुष से ज़्यादा बड़ा होता है ठीक है ये समझ कंकालों के आधुनिक अध्यान पर आधारित है आ उनों ने चिकेस्या साथ पर चरक साहींता नामा किताब लिखी थी। चरक साहींता नामा किसा सास्त पर आधारित मनुस के सरीर में 166 हड्यां यह आधी hours 2106 हड्यों से भी काफी जादा है संब्धोता चरक ने अपनी गिंती में दाथ, हडियों के जोड़े और कार्टिलेज को भी जोड़ रखा है अगर पूचता है चरक के अमस्वार मनिशक के सरीर में खड़ीилась तो तीन सो साथ बैसे कितनी होते है, 206 तो 360 में उन्होंने दात हड्यों के जोड़े और कार्टिलेज को भी जोड़े रखा होगा ठीक है अब पड़ते इनाम गाउं के लोगों के काम धन्द है इनाम गाउं में पुरा तत्वितों वो गेहूं जौ चावल दाल बाजरा मटर और तिल के बीज मिले हैं इनाम गाउं म गाय, बैल, भैस, बक्री, भीड, कुत्ता, घोड़ा, गधा, सुवर, सामभर, चितकबरा हिरन, कृष्ण मरग, खरहा, नेवला, चिडिया, घड़हाल, कचुआ, केकड़ा और मचली की हड़ियां भी पाई गई हैं देखो कितने सारे जानवरों के नाम हैं अगर कोई पढ रहाता है तो इतने सारे जानवरों के नाम नहीं लेखाएगा में लेखाएगा में लेखा देगा और वहां आ गया चितकबरा हिरन, तो हम कन्फ्यूज हो जाएंगे वहां लिखते हैं यह तो पढ़ी नहीं था यहां खरहा आ गया तो भी हम उससे एक्णोर कर देंगे तो बुक पढ़ने का फाइदा है तीक है ऐसे साच मिले हैं कि बेर, आवला, जामुन, खजूर और कई तरह की दस्बरी भरियां एकत्रित की जाती थी क्या बेर, आवला, जामुन, खजूर और कई तरह की दस्बरियां एकत्रित की जाती थी तो गाईज, 6th class की history बहुत ही important है ध्यान से पढ़ें इस से बहुत जादा question बनते हैं ये था मारा fourth lesson तो इस प्रमाण की आधार पर इनाम गाउं की लोगों की काम धंदों की एक सूची बनाऊं सबसे पहले important सब्द बेद, प्राथना, भासा, रत, यग, राजा, दास, महापासान, कब्र, कंका, लोहा और हम तो बेद की रचना का आरम, 35 साल पहले, महापासानों के निर्माण की शुरुआ, 3000 साल पहले, इनाम गाउं में क्रिसकों का निवास, 3600 से 2700 साल पहले, चरक कबाए, 2000 साल पहले, तो गाइस, जो भी मैं important date बगारा बताती हूं, आप उन्हें एक notebook में एक साथ note कर लेंगे, जिससे आपको revision करने में आसानी होगी, और जन्दी से revision हो जाएंगे, और बाकी मैं इनका revision कराती रहूंगी, क्योंकि अभी मैं NCIT series चला रही हूं, तो पहले NCIT cover कर लेंगे, उसकी बार हर topic का जो clips होता है, जो notes होता है, वो मैं सिर्फ 10 minute की video मैं, एक chapter के लिए सिर्फ 10 minute लों और आपको पूरा उसका जो भी मैंने पढ़ाया है, उसको मैं recall revision करवा दूगी, तो guys, I hope आपको मेरी ये video, ये NCIT series पसंद आ रही होगी, अगर आपको ये series पसंद आ रही है, जो भी आपके relative है, जो housewife है, जो working person है, जो टाइम नहीं मिलता है पढ़ने के लिए, तो आप उन कनल को share करें, subscribe करें, and like करें, और comments जरूर कर दिया करेंगे, क्योंकि आपके comments है, मोटिवेशन मिलता है, और आपके query है, जो आपके question है, वह आप अपने comments box में हमें दे सकते हैं, so thank you guys, take care and bye bye